क्या आपको पता है हम सूरज को समय से थोड़ा पहले उगते हुए देखते हैं? ऐसा होता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण। एटमॉस्फेयर में लाइट जो रिफ्रैक्ट करता है उसके कारण ऐसा होता है। अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो हम दो मिनट बाद sunrise होते हुए देखते। हाँ, ये तो अलग बात है कि अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो लिविंग बीइंग नहीं होता इस अर्थ पे, तो उससे ऑब्जर्व करने वाला कौन होता। लेकिन जो एब्सोल्यूट रियलिटी है, जो फिजिकल रियलिटी है, उसको ऑब्जर्वेबल रियलिटी से कोई फर्क नहीं पड़ता है। खैर, चलिए देखते हैं ऐसा क्यों होता है, क्यों हमें sunrise समय से थोड़ा पहले होते हुए दिखता है। ये अर्थ है और ये है उसका एटमॉस्फेयर। हम इसे थोड़ा जूम करके देखते हैं। Let us से कि इस जगह पे एक इंसान है और ये इंसान जो हॉराइजन है उस हॉराइजन को देख रहा है, तो ये होगा उसके लिए हॉराइजन। इसके नीचे वाला जो हिस्सा है ये हिस्सा इसे नहीं दिखेगा इस इंसान को। यहां मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देता हूं। इस इंसान को इस लाइन के नीचे वाला हिस्सा जो है वो नीचे वाला हिस्सा नहीं दिखेगा, लेकिन ऊपर वाला हिस्सा उसे दिखेगा। अगर सूरज यहां पर पहुंच जाए तो फिर इस सूरज को ये देख पाएगा, लेकिन उसके नीचे अगर ये रहे तो वो उसे देख नहीं पाएगा। वेल, अब हम क्या करेंगे, यहां पर सन को ड्रॉ कर लेते हैं। सपोज यहां पर सन है, सूरज है। ये ऑब्वियसली स्केल में नहीं है, ये आपको बहुत छोटा दिख रहा, अर्थ के रेस्पेक्ट में बहुत छोटा दिख रहा है, ये स्केल में नहीं है। अब क्या होता है, यहां से लाइट रे आता है और अर्थ के सरफेस तक पहुंचता है। लाइट रे जैसे ही एटमॉस्फेयर में एंटर करता है तो ये बेंड होने लगता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, यहां पर तो वैक्यूम है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैक्यूम का एयर के रेस्पेक्ट में, एयर के रेस्पेक्ट में कम होता है। वैक्यूम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर के रेस्पेक्ट में कम होता है, एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैक्यूम के रेस्पेक्ट में ज्यादा होता है। और एयर के डेंसिटी पे भी ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिपेंड करता है। चलिए इसी चीज को थोड़ा सा हम इस रीजन में थोड़ा सा हम इसे जूम करके देखते हैं। यहां पर अर्थ के एटमॉस्फेयर को हमने कुछ हिस्सों में, कुछ लेयर्स में स्प्लिट कर लिया, हमें समझने में थोड़ी आसानी होगी। यहां है वैक्यूम, ये है वैक्यूम, और यहां पर एटमॉस्फेयर अलग-अलग लेयर्स में हमने इसे तोड़ दिया। हमें पता है कि जो यहां पर एयर होगा, आउटर एटमॉस्फेयर में जो एयर होता है उसका डेंसिटी बहुत कम होता है। जितना हम नीचे जाते जाते हैं उतना डेंसिटी बढ़ते जाता है। डेंसिटी में इंक्रीमेंट होता है, एयर के डेंसिटी में इंक्रीमेंट होता है जितना हम नीचे जाते जाते हैं।
ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जितना आप नीचे जाएंगे, पहला रीजन तो ये है कि ग्रेविटी जो है, ग्रेविटी इंक्रीज करता है नीचे जाते हुए, और दूसरा रीजन ये है कि प्रेशर, यहां पर जो प्रेशर क्रिएट हो रहा है, यहां पर लेट से P1 प्रेशर क्रिएट हो रहा है ड्यू टू ग्रेविटी, ग्रेविटी जो यहां के एयर मॉलिक्यूल्स को नीचे की तरफ पुल कर रहा है, जिसके कारण प्रेशर क्रिएट कर रहा, वो प्रेशर वो नीचे वाले लेयर पे अप्लाई करता है। और यहां भी अपना एक प्रेशर होगा, लेकिन ऊपर वाला प्रेशर चूंकि नीचे ट्रांसफर हो रहा है तो यहां प्रेशर में इंक्रीमेंट हो रहा है। कुछ इसी तरह का एक्सप्लेनेशन हमने देखा था पिछले एक वीडियो में, जहां पर हमने देखा था कि स्टार्स के कोर में इतना ज्यादा प्रेशर क्यों होता है। तो यहां पर प्रेशर थोड़ा ज्यादा है, उसी लॉजिक से आप सोचे यही प्रेशर अगर नीचे वाले लेयर पे ट्रांसफर हो जाएगा तो यहां का प्रेशर और ज्यादा होगा। प्रेशर ज्यादा होगा मतलब यहां जो डेंसिटी है एयर का, एयर का डेंसिटी और ज्यादा होगा। जितना नीचे हम जाते जाएंगे एयर का डेंसिटी उतना ज्यादा होते जाता है। एयर का डेंसिटी बढ़ते साथ साथ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसका बढ़ते जाता है। तो जितना ऊपर से नीचे की तरफ हम जाते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना बढ़ते जाता है। इसी के कारण लाइट जब एटमॉस्फेयर में एंटर करता है तो वो रिफ्रैक्ट करता है और वो कंटिन्यूअसली अंदर की तरफ रिफ्रैक्ट करते हुए जाता है या बेंड होते हुए जाता है। अगर हम यहां पर नॉर्मल्स ड्रॉ करें तो आप यहां पर देखेंगे ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है उससे कम होगा जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है। सिमिलरली यहां पर भी जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है उससे कम होगा angle of refraction and so on. इसीलिए ये लाइट रे जो है कंटिन्यूअसली बेंड होते हुए अंदर की तरफ ये बेंड होते हुए आगे बढ़ते जाता है। अब वापस आते हैं इसी फिगर में, तो सन से निकला हुआ लाइट रे इस तरह से आया, एटमॉस्फेयर में एंटर किया तो बेंड हुआ, कंटिन्यूअसली बेंड होते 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 यहां पर जो इंसान इस sunrise को देख रहा है उसके आंखों तक पहुंच रहा है। अब यहां पर ये इंसान जो इस सनलाइट को देखेगा या उसे जो सन का परसेप्शन क्रिएट होगा वो किस डायरेक्शन में होगा? ऑब्वियसली वो लाइट को इस डायरेक्शन में आते हुए देख रहा है। हमारे आंखों को या हमारे ब्रेन को यह नहीं पता होगा कि इससे पहले उस लाइट का क्या हुआ था, कहां पर वो रिफ्रैक्ट हुआ था या एग्जैक्टली किस जगह से वो लाइट जो है बाहर निकला है। ये हमारा ब्रेन परसीव नहीं कर सकता है। ब्रेन हमारा वही इमेज क्रिएट करता है जो इमीडिएटली उस समय आंखों के अंदर जा रहा है। तो यहां पर आंखों के अंदर जो जा रहा लाइट रे, उसी के आगे अगर हम प्रोपगेट कर दे स्ट्रेट लाइन, तो हमारा ब्रेन वो परसेप्शन क्रिएट करेगा कि ये लाइट जो है, ये लाइट रे कुछ यहां से आ रहा है।
तो हमें कहां पर दिखेगा सन? सन हमें यहां पर दिखेगा। देखिए, अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो अभी तक sunrise नहीं होता, सन यहां पर है होराइजन के नीचे, लेकिन एटमॉस्फेयर में लाइट के रिफ्रैक्शन के कारण हमें sunrise होते हुए ऑलरेडी दिख गया। तो sunrise जो समय से पहले होता है, लगभग दो मिनट पहले होता है, वो इसलिए होता है कि एटमॉस्फेयर में लाइट का रिफ्रैक्शन होता है और वो अंदर की तरफ बेंड होता है। और यही लॉजिक अगर आप लगा दें तो आप ये भी समझ सकते हैं कि सनसेट जो है वो समय से थोड़ी देर बाद क्यों होता है। अब अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे स्कैटरिंग ऑफ लाइट पे, जहां पर हम लोग देखेंगे कि टिंडल इफेक्ट क्या होता है और जो आसमान है उसका कलर ब्लू क्यों होता है और sunrise और सनसेट के समय जो सन है, सूरज है, वो हमें लाल क्यों दिखता है, रेडिश क्यों होता है। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि उस वीडियो का लिंक आपको यहां पर स्क्रीन पे मिल जाएगा और playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। I hope कि अगले वीडियो में ज़रूर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.